नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand सरकार खर्च नहीं कर रही राशि, आठ माह में मात्र चौंतीस प्रतिशत व्यय। इस वित्तीय वर्ष के आठ महीने पूरे हो गए हैं, लेकिन Jharkhand सरकार के विभिन्न विभाग लक्ष्य के हिसाब से राशि व्यय करने में कहीं पीछे है। दो तिहाई समय गंवाकर विभागों ने अभी तक एक तिहाई राशि भी खर्च करने में सफलता नहीं पाई है। बता दें, वित्तीय वर्ष 2022-23 में रिज्वाइंट एस्टीमेट के हिसाब से चौंतीस पॉइंट आठ आठ प्रतिशत राशि व्यय करने में Jharkhand सरकार के विभागों को सफलता मिली है। हालांकि मूल बजट से तुलना करें तो राज्य सरकार छत्तीस पॉइंट दो दो प्रतिशत राशि खर्च कर चुकी है। ज्ञात हो कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन Jharkhand मंत्रालय में बुधवार को चालू वित्तीय वर्ष 2022-23 में बजट खर्च की समीक्षा करेंगे। वित्त विभाग के प्रधान सचिव ने मुख्यमंत्री की समीक्षा को लेकर सभी विभागों से बजट के विरुद्ध किए गए खर्च की रिपोर्ट मंगलवार तक मांगी थी। विभागों से प्राप्त रिपोर्ट के मुताबिक अधिसंख्य जिलों ने औसत से खराब प्रदर्शन किया है। वहीं ऊर्जा और स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग को छोड़ दे तो कोई भी विभाग बजट की तुलना में खर्च का आंकड़ा 50 प्रतिशत तक नहीं पहुंच पाया है। भाकपा माओवादी का एरिया कमांडर कमलेश यादव किया आत्मसमर्पण। भाकपा माओवादी का एरिया कमांडर कमलेश यादव ने बुधवार को आत्मसमर्पण कर दिया है। प्रतापपुर थाना क्षेत्र के चरका गांव निवासी शंकर यादव का पुत्र कमलेश यादव चतरा के अलावा लातेहार एवं पलामू जिलों में आतंक मचा रखा था। उसके खिलाफ विभिन्न थानों में हत्या, मुठभेड़ एवं अपहरण जैसे कम से कम आठ मामले दर्ज हैं, जिनमें तीन तीन मामले प्रतापपुर व मनातू थाने में तथा दो मामले कुंदा थाना में दर्ज हैं। राज्य सरकार की आत्मसमर्पण एवं पुनर्वास नीति से प्रभावित होकर कमलेश ने सरेंडर किया है। Jharkhand के सरकारी स्कूलों के चार लाख बच्चे कम खा रहे एमडीएम। Jharkhand में लगभग चार लाख बच्चे कम मध्याह्न भोजन खाते हैं। वर्ष 2022-23 के बजट में केंद्र सरकार ने चौंतीस लाख पाँच हज़ार एक सौ नवासी बच्चों के लिए राशि स्वीकृत की, जबकि प्रतिदिन औसतन तीस लाख तीस हज़ार दो सौ सात बच्चे ही मध्याह्न भोजन खाते हैं। ऐसे में प्रतिदिन स्वीकृत बजट के आधार पर लगभग चार लाख कम बच्चे एमडीएम खा रहे हैं। जो बच्चे मध्याह्न भोजन नहीं खा रहे उनके बारे में जानकारी ली जाएगी। बता दें, प्राधिकरण द्वारा तैयार रिपोर्ट के अनुसार नामांकन के आधार पर राज्य में कुल तैंतालीस लाख चौरासी हज़ार छः सौ पचपन बच्चों को मध्याह्न भोजन दिया जा सकता है। Jharkhand में 608 बालू घाट, लेकिन टेंडर सिर्फ सत्रह का। Jharkhand में प्रति माह 80 से 100 करोड़ रुपए का बालू का अवैध कारोबार हो रहा है। वजह है कि राज्य के 608 बालू घाटों में से केवल 17 बालू घाटों का ही टेंडर होना।
शेष जगहों पर अवैध रूप से बालू का उठाव किया जा रहा है और बाजार में बेचा जा रहा है। राज्य में पिछले चार साल से बालू घाटों की बंदोबस्ती नहीं हो सकी है। ऐसे में सवाल उठता है कि आखिर बालू कहाँ से आ रहा है। बालू कारोबारी का कहना है कि रात के अंधेरे में बालू घाटों से बालू की निकासी होती है और फिर स्थानीय ग्रामीण से लेकर रंगदार राजनीतिक दल, थाना से लेकर जिला के शीर्ष पदाधिकारियों तक वसूली होती है, तब एक ट्रक बालू किसी को मिल पाता है। एक बालू कारोबारी का कहना है कि राज्य में संगठित रूप से बालू का अवैध कारोबार हो रहा है। Jharkhand के बालू की बिक्री उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़ और बिहार से लेकर पश्चिम बंगाल तक भेजी जाती है। रघुवर दास मुश्किल में, ईडी ने मांगे राज्यसभा हार्स ट्रेडिंग से जुड़े दस्तावेज। प्रवर्तन निदेशालय ने राज्य के शीर्ष पुलिस अधिकारी और Ranchi के एसएसपी को पत्र लिखकर राज्यसभा हार्स ट्रेडिंग 2016 से संबंधित सभी दस्तावेज मांगे हैं। पुलिस से मिलने वाले दस्तावेज में वर्णित तथ्यों की कानूनी नजरिए से समीक्षा के बाद प्राथमिकी दर्ज करने पर अंतिम निर्णय होगा। बता दें, राज्यसभा हार्स ट्रेडिंग 2016 में चुनाव आयोग के निर्देश पर जगन्नाथपुर थाने में प्राथमिकी दर्ज कराई गई थी। इसमें आईपीएस अधिकारी अनुराग गुप्ता और तत्कालीन मुख्यमंत्री के प्रेस सलाहकार को नामजद अभियुक्त बनाया गया था। बाद में इस मामले में तत्कालीन मुख्यमंत्री रघुवर दास को अप्राथमिकी अभियुक्त भी बनाया गया था। Jharkhand के बांसुरी वादक चेतन जोशी को मिला संगीत नाटक अकादमी अवार्ड 2019। इस्पात नगरी बोकारो में 25 साल सेवा दे चुके बांसुरी वादक पंडित चेतन जोशी को संगीत नाटक अकादमी अवार्ड 2019 के लिए चुना गया है। बता दें, संगीत जगत में उनके योगदान को देखते हुए अवार्ड के लिए उनका चुनाव हुआ है। पंडित जोशी भारतीय शास्त्रीय संगीत के जाने माने बांसुरी वादकों में गिने जाते हैं। बोकारो उनकी कर्मभूमि रही है, इसलिए उनकी इस उपलब्धि पर स्टील सिटी बोकारो गौरवान्वित है। बांसुरी वादक के रूप में पंडित चेतन जोशी की कैरियर की शुरुआत उन्नीस सौ सतासी में सेक्टर पाँच के गुरु गोविंद सिंह विद्यालय में बतौर संगीत शिक्षक हुई। वहीं उन्नीस सौ अट्ठासी में वहां से दिल्ली पब्लिक स्कूल में संगीत शिक्षण कार्य के लिए आए और जनवरी 2012 तक वह विभिन्न पदों पर कार्यरत रहे। उसके बाद 2012 से ही ग्रेटर नोएडा में रहकर पंडित जोशी भारतीय शास्त्रीय संगीत तथा बांसुरी प्रचार प्रसार में संलग्न हैं। पंकज मिश्रा ने रिम्स में उड़ाई नियमों की धज्जियां। एक हजार करोड़ के अवैध खनन मामले में मनी लॉन्ड्रिंग के तहत अनुसंधान के दौरान गिरफ्तार पंकज मिश्रा का न्यायिक हिरासत में भी दबदबा कायम रहा। पंकज मिश्रा मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के बरहेट विधानसभा क्षेत्र का विधायक प्रतिनिधि है, जिसे ईडी ने इसी वर्ष गत उन्नीस जुलाई को गिरफ्तार किया था।
इसे 25 जुलाई को बीमार हालात में न्यायिक हिरासत में ही रिम्स में भर्ती कराया गया था, जहां अब भी वह इलाजरत है। ईडी को छानबीन में पता चला है कि रिम्स में इलाजरत रहने के दौरान पंकज मिश्रा ने जेएन मेलुअन की खोलकर धज्जियां उड़ाई और 27 जुलाई के बाद उनसे विभिन्न व्यक्तियों से 300 बार बातचीत की गई। नौकरशाह से लेकर नेताओं तक को उसने फ़ोन किया। काम कराने के लिए धमकाने से लेकर केस मैनेज कराने तक के लिए भी उसने कॉल किया था। धीरे धीरे इससे जुड़े एक एक तह खुलते जा रहे हैं। बुजुर्ग की मौत मामला में खूंटी एसपी ने थानेदार को किया लाइन हाजिर। खूंटी के तोरपा थाना क्षेत्र के रोड़ो गांव में प्रतिबंधित मांस खरीद बिक्री के आरोपित के घर पुलिस छापेमारी के दौरान बुजुर्ग की मौत का मामला गर्म होता जा रहा है। मंगलवार को खूंटी एसपी अमन कुमार ने तोरपा थाना प्रभारी सत्यजीत कुमार को लाइन हाजिर किया है। तत्काल पुलिस लाइन में योगदान का निर्देश दिया है। साथ ही स्वजनों के आरोप पर मुख्यालय डीएसपी जयदीप लकड़ा और पुलिस निरीक्षक शाहिद रजा को पूरी घटना की संयुक्त जांच कर अविलंब रिपोर्ट देने को कहा गया है। गढ़वा में बालू कारोबारी की गोली मारकर हत्या। Jharkhand के गढ़वा जिले के मेराल थाना क्षेत्र के दलेली गांव में मंगलवार की रात अज्ञात अपराधियों ने असलम अंसारी 45 वर्षीय पिता सोबराती अंसारी की गोली मारकर हत्या कर दी। मृतक बालू कारोबार से जुड़ा था। यह घटना बालू कारोबारियों के बीच आपसी रंजिश से जुड़ा बताया जा रहा है। घटना की सूचना मिलने पर मेराल थाना पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए सदर अस्पताल भेज दिया है। पुरुष नसबंदी को लेकर धनबाद में चलेगा अभियान। राज्य सरकार के निर्देश पर जिले में पुरुष नसबंदी को लेकर अभियान चलाया जाएगा। इसकी तैयारी स्वास्थ्य विभाग ने शुरू कर दी है। परिवार नियोजन को लेकर सदर अस्पताल के अलावा सभी सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों में विशेष कैंप का आयोजन किया जाएगा। ऐसे लोगों को जागरूक करने के लिए विभाग ने प्रचार प्रसार शुरू कर दिया है। बता दें, हर वर्ष दिसंबर महीने में स्वास्थ्य विभाग की ओर से परिवार नियोजन को लेकर विशेष कैंप लगाए जाते हैं। कोरोना संक्रमण काल की वजह से पिछले दो वर्षों में परिवार नियोजन को लेकर पुरुष नसबंदी नहीं हो पा रही थी। अब इस बार संक्रमण के मामले कम होने के बाद एक बार फिर अभियान शुरू किया जा रहा है। धनबाद में झामुमो को अनुशासनहीनता पड़ी भारी। झामुमो जिला अध्यक्ष रमेश टुडू एवं जिला सचिव पवन महतो को अनुशासनहीनता अंततः भारी पड़ गई है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने इस पर सख्ती दिखाते हुए जिला कमेटी समेत धनबाद जिले में झामुमो की सभी कमेटियों को तत्काल प्रभाव से भंग कर दिया। साथ ही आठ सदस्यीय संयोजक मंडली का गठन किया है। बता दें, संयोजक मंडली में झामुमो व्यावसायिक प्रकोष्ठ के केंद्रीय अध्यक्ष अमितेश, पूर्व जिला अध्यक्ष कंसारी अशोक मंडल, डॉक्टर नीलम मिश्रा, धरणीधर मंडल, नाकुल महतो एवं उलाउद्दीन अंसारी शामिल किए गए हैं। वहीं पार्टी महासचिव विनोद पांडे ने कमेटियों के भंग होने एवं संयोजक मंडली के गठन का आदेश जारी कर दिया है।
बाबूलाल मरांडी ने किया बालू घोटाले का दावा। Jharkhand में बालू घाटों की नीलामी नहीं होने से उपजा संकट विकराल होता जा रहा है। सरकारी और निजी निर्माण कार्यों की गति बालू की कमी की वजह से धीमी पड़ गई है। यदि बालू मिल भी रही है तो तय रेट से कहीं ज़्यादा कीमत पर बालू की कालाबाजारी तक हो रही है। शिकायतें ये भी है कि भले ही बालू घाटों की नीलामी नहीं हुई हो, लेकिन अवैध तरीके से बालू का खनन किया जा रहा है। हालात ऐसे भी है कि बालू महँगा होने की वजह से कई घरों का बजट बिगड़ गया है। बता दें, बीजेपी विधायक दल के नेता और प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि Jharkhand में हर महीने सौ करोड़ रुपए से अधिक का बालू का अवैध धंधा फल फूल रहा है। उन्होंने सरकार पर गंभीर आरोप लगाते हुए कहा है कि अवैध कमाई में हिस्सेदारी का खामियाजा राज्य की जनता भुगत रही है। उन्होंने कहा है कि पीएम आवास से लेकर बड़े निर्माण कार्य ठप पड़े हुए हैं। प्लस टू स्कूलों में शिक्षकों के 5000 पद सृजित होंगे। Jharkhand के 625 प्लस टू स्कूलों में सात से नौ नए पदों का सृजन किया जा रहा है। इससे राज्य के प्लस टू स्कूलों में पैंतालीस सौ से लेकर सत्तावन सौ से स्नातकोत्तर शिक्षकों के पद सृजित किए जा रहे हैं। राजनीतिक विज्ञान, समाजशास्त्र, मानवशास्त्र, मनोविज्ञान, दर्शनशास्त्र, उर्दू और जनजातीय भाषाओं के एक एक पदों का सृजन हो रहा है। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने इसका प्रस्ताव तैयार कर मंजूरी के लिए शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो को भेजा है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दे। Thank you.